आज की क्लास में मैं आपको अंग्रेजी के बड़े बड़े शब्दों को पढ़ना सिखाऊंगी। देखिए, अंग्रेजी के छोटे छोटे शब्दों को तो मैंने कई वीडियोस में आपको पढ़ना सिखाया है, लेकिन बहुत से लोगों की ये रिक्वेस्ट थी कि मैम आप बड़े बड़े अंग्रेजी के शब्द लेकर आइए, तो आपकी यही रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आपको कुछ ऐसी ट्रिक्स बताऊंगी जिसकी मदद से आप किसी भी बड़े से बड़े शब्द को आसानी से पढ़ना सीख सकते हैं। तो वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। हमसे जुड़ने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा लेना और साथ ही घंटी भी दबा लेना, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
यहाँ पर एक बड़ा सा शब्द हमारे सामने लिखा है, तो चलिए इसको इंग्लिश में कैसे पढ़ते हैं ये जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी सहूलियत के लिए इसे छोटे-छोटे भागों में तोड़ लेंगे। तो पहला भाग है एफ यू एन, यानी कि एफ यू एन क्या हुआ, फन। एफ को हिंदी में फ लिखते हैं तो यहाँ फ लिख दिया। फिर है यू। अब यहाँ पर फन क्या है, एक शब्द हो गया ना फन, तो और यू, यू जो है एफ और एन के बीच में आ रहा है, तो जब भी दो अक्षरों के बीच में यू आता है तो यू को हम अ पढ़ते हैं, और अ की कोई मात्रा तो होती नहीं है, अ की तो ध्वनि होती है, तो इसलिए हम एफ के आगे कुछ भी नहीं लिखेंगे, यानी कि एज इट इज़ छोड़ देंगे। फिर एन है, एन को हम न लिखते हैं तो यहाँ न लिख देंगे, तो ये बन गया fun, F U N fun. अब यहाँ पर जो एन है ना, यहाँ पर आधे न का इस्तेमाल होगा, तो हम न की जगह, पूरे न की जगह आधा न लगाएंगे, ठीक है। फिर है डी ए, डी ए क्या हुआ, डा, तो डी को हम हिंदी में ड लिखते हैं तो यहाँ ड लिख देंगे, और ए के लिए हम आ की मात्रा लगा देंगे, तो ये बन गया डा। फिर है एम ई एन, यानी कि मेन, तो एम को हम म लिखते हैं तो यहाँ हम म लिख देंगे। ई के लिए ए की मात्रा लगा देंगे, और फिर है एन, एन को न लिखते हैं तो लेकिन यहाँ पर हम आधे न का इस्तेमाल करेंगे, तो इसलिए हम यहाँ आधा न लिखेंगे। फिर है टी ए एल, यानी कि टल, टी को ट लिखते हैं तो यहाँ, अ, ट लिख देंगे, और एल के लिए ल, तो ये हो गया टल। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा फंडामेंटल, यानी फंडामेंटल को हम इस तरीके से तोड़ के पढ़ सकते हैं। फंडामेंटल यानी मौलिक। क्लियर हुआ? अगला शब्द है हमारा I N T R O D U C T I O N, यानी इंट्रोडक्शन। तो चलिए इसे हम पढ़ना सीखते हैं।
तो सबसे पहले इसे भी हम इस तरीके से तोड़ लेंगे। तो पहला बना I N इन, तो आई को हम ई लिखेंगे और एन के लिए हम आधे नौ का इस्तेमाल करेंगे, तो इन। फिर है T R O, T R को क्या लिखते हैं हम? ट्रो लिखते हैं, तो ट्रो लिखेंगे और ओ के लिए ओ की मात्रा लगा देंगे, तो ये बन गया ट्रो। फिर है डी you see यानी कि डक, तो डी के लिए ड हो गया और, और ये सी के लिए आधा क आएगा, आधे क का इस्तेमाल होगा, तो डी you see duck, ड और क, ठीक है। फिर है टी आई ओ एन, तो टी आई ओ एन को हम आ, क्या पढ़ते हैं? शन पढ़ते हैं। टी आई ओ एन को क्या पढ़ते हैं? शन, श और न, शन। जैसे मोशन होता है ना, उसमें शन आता है, टी आई ओ एन आता है आखिर में, तो वहाँ शन हो गया। इस तरीके से लोशन हो गया, तो उसमें टी आई ओ एन जहाँ पर भी आएगा आखिर में इंग्लिश में, तो उसे शन पढ़ा जाता है, ठीक है। तो जब इसे एक साथ पढ़ेंगे तो ये बन जाएगा introduction, I N T R O D U C T I O N, introduction. Introduction यानी परिचय, अपना परिचय देने को इंट्रोडक्शन कहते हैं। क्लियर हुआ? अगला शब्द है P A R T I C I P A T I O N यानी कि पार्टिसिपेशन। तो चलिए इसे इंग्लिश में कैसे पढ़ेंगे ये भी जान लेते हैं। तो इसे भी हम इस तरीके से तोड़ लेंगे पहले। तो पहला भाग बना पी ए आर यानी कि पार, तो पी को प लिखते हैं, ओ के लिए आ की मात्रा आ जाएगी, फिर है आर, आर के लिए र लिख देंगे। पार्टिसिपेशन, तो पार है ना, तो यहाँ पर आधे र का इस्तेमाल होता है, ठीक है। फिर है टी आई टी, टी के लिए ट लिख दिया और आई के लिए छोटी की मात्रा आ जाएगी, तो ट पे छोटी की मात्रा लगा देंगे, फिर बन जाएगा टी। फिर है सी आई सी, तो सी को के लिए स लिख दिया और आई के लिए फिर से स पे छोटी की मात्रा आ जाएगी। फिर है पी ए पा, अब यहाँ पर क्या है, पी को हम प लिखते हैं, लेकिन ये, ये क्या है, पार्टिसिपे, ये पा नहीं है, ये पे है, ठीक है। पार्टिसिपेशन होता है ना, तो ये पे है, तो ए के लिए यहाँ पर पी के आगे जो ए है इसको हम प पे ए की मात्रा लगाएंगे इसके लिए। फिर है टी आई ओ एन यानी कि फिर से यहाँ पर शन आएगा, तो जहाँ पर भी आखिर में इंग्लिश में टी आई ओ एन आता है उसके लिए शन का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा पार्टिसिपेशन। पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन का मतलब क्या होता है, हिस्सा लेना, किसी चीज़ में किसी चीज़ में जब हम हिस्सा लेते हैं तो उसे पार्टिसिपेट करना कहते हैं, ठीक है? तो पार्टिसिपेशन को इस तरीके से पढ़ेंगे। क्लियर हुआ? अगला शब्द है D I S C R I M I N A T I O N. तो चलिए इसे इंग्लिश में कैसे पढ़ते हैं ये सीखते हैं। तो पहले इसे भी हम इस तरीके से अलग अलग कर लेंगे। पहले देखते हैं डी आई एस, इसे कैसे पढ़ेंगे। तो ये है डिस। डी का डी को ड लिखते हैं तो यहाँ ड लिख देंगे और आई के लिए हम छोटी की मात्रा लगा देंगे ड पे। फिर एस है, एस को स लिखते हैं तो यहाँ स लिख देंगे, तो ये क्या बन गया? Dis. D I S dis. फिर है सी आर आई, तो सी आर को हम क्या कहते हैं? क्रो कहते हैं, क्रो, सी आर क्रो। और आई के लिए क्रो पे छोटी की मात्रा लगा देंगे तो ये बन गया क्री, सी आर आई क्री। फिर है एम आई, इसे कहते हैं मी, एम आई मी, तो एम का म हो गया, आई के लिए छोटी की मात्रा लगा देंगे तो ये बन गया मी। फिर है एन ए, इसे कहते हैं ने, एन का न और ए का जो है इसे न पे ए की मात्रा लगा देंगे तो ये बन गया ने। फिर टी आई ओ एन, जो टी आई ओ एन होता है इसे हम इंग्लिश में शन कहते हैं, जैसे मोशन होता है ना या लोशन, तो इस तरीके से टी आई ओ एन को शन कहा जाता है। तो श और न शन, तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा discrimination, discrimination, D I S C R I M I N A T I O N, discrimination. Discrimination का मतलब होता है भेदभाव। क्लियर हुआ? अगला शब्द है A D M I N I S T R A T I O N. तो चलिए इसे इंग्लिश में कैसे पढ़ते हैं ये जान लेते हैं। तो इसे भी हमने इस तरीके से अलग-अलग भागों में बांट लिया है। पहला है ए डी, तो इसे हम पढ़ते हैं एड, ए डी एड। तो ए का हम ए लिखेंगे यानी कि ये छोटा ए है। फिर डी का हम ड लिख देंगे तो ये बन गया एड। फिर एम आई एन आई एस, यह है मिनिस। क्या है ये? मिनिस। तो एम का म हो गया और आई का, आई क्या है? आई के लिए म पे छोटी की मात्रा लगा दी। फिर एन है, एन को न लिखते हैं तो यहाँ न लिख देंगे। फिर से आई है तो फिर से न पे छोटी की मात्रा आ जाएगी और एस को स लिखते हैं तो यहाँ स लिख देंगे तो ये बन गया मिनिस। फिर है टी आर ए, तो इसे कहते हैं ट्रे।
टी का ट हो गया और ये जो आर है ये आधा र के रूप में ट्र हो गया ना। फिर ए जो है इसे हम ए की मात्रा के रूप में लगा देंगे, तो ये बन गया ट्रे। फिर टी आई ओ एन, फिर से आ गया टी आई ओ एन, यानी कि इसे शन कहते हैं। तो ये जब इसे एक साथ लिखेंगे तो क्या बन जाएगा? Administration, A D M I N I S T R A T I O N, administration. Administration यानी इसका मतलब क्या होता है? प्रशासन। क्लियर हुआ? अगला शब्द है E S T A B L I S H M E N T. तो चलिए इसे इंग्लिश में पढ़ना सीखते हैं। पहला है ई एस। ई एस यानी इस, इसे क्या पढ़ते हैं हम? इस। ई का हम ई लिख देंगे और एस का स, तो ये इस हो गया, ठीक है। फिर है टी ए बी टैब, इसे क्या पढ़ते हैं? टैब। टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख दिया। फिर ए के लिए यहाँ पर आई की मात्रा आई है। फिर बी को ब लिखते हैं तो यहाँ ब लिख दिया, तो ये बन गया टैब, टी ए बी टैब। फिर एल आई एस एच, इसे पढ़ते हैं लिश। क्या पढ़ते हैं? लिश। एल आई का, एल का हो गया ल, आई का, आई के लिए ल पे छोटी की मात्रा आ गई और एस एच को श, एस एच को क्या पढ़ते हैं? श, तो ये लिश हो गया, एल आई एस एच लिश। फिर एम ई एन टी, इसे क्या पढ़ते हैं इंग्लिश में? मेंट। क्या पढ़ते हैं? मेंट। तो एम का म हो गया और फिर ई के लिए आई की मात्रा आ गई और एन को हम यहाँ पर आधा न लेंगे। फिर टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख दिया, तो ये बन गया मेंट। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा establishment, E S T A B L I S H M E N T, establishment. Establishment यानी स्थापना। क्लियर हुआ? अगला शब्द है I D E N T I F I C A T I O N. तो चलिए इंग्लिश में इसे कैसे पढ़ते हैं ये जान लेते हैं। तो इसे भी हमने इस तरीके से अलग-अलग कर लिया है। आई को हम पढ़ते हैं यहाँ पर आई, आई को क्या पढ़ते हैं? आई पढ़ते हैं, आ और ई आई, ठीक है। फिर डी ई एन डेन, इसे क्या पढ़ते हैं? डी ई एन को डेन। तो डी को ड लिखते हैं और ई के लिए ए की मात्रा आ गई और एन को न लिखते हैं, तो ये बन गया डी ई एन डेन। फिर है टी आई टी, टी को ट लिखते हैं और आई के लिए हमने ट पे छोटी की मात्रा लगा दी, तो ये बन गया टी। फिर है एफ आई, इसे पढ़ते हैं फी। एफ को फ लिखते हैं और आई के लिए हमने फ पे छोटी की मात्रा लगा दी है, तो ये बन गया फी। फिर है सी ए, तो इसे पढ़ते हैं सी ए को के, क्या पढ़ते हैं? के। तो क पे ए की मात्रा आ गई तो सी ए के, ठीक है। फिर है टी आई ओ एन, फिर से टी आई ओ एन, इसे क्या पढ़ेंगे? शन। बताया था ना मैंने आपको टी आई ओ एन को इंग्लिश में शन पढ़ते हैं। तो जब इसे एक साथ पढ़ेंगे तो ये बन जाएगा identification, I D E N T I F I C A T I O N, identification. Identification यानी पहचान। क्लियर हुआ?